Hello friends, welcome to Ezee study. दोस्तों कक्षा 12वीं अंग्रेजी, जी हाँ दोस्तों, class 12 quarterly exam English का रियल क्वेश्चन पेपर दोस्तों, 100% रियल क्वेश्चन पेपर दोस्तों हम आपके सामने लेकर के आ चुके हैं। दोस्तों ये आपका है सेट बी। सेट ए जैसे ही हमको आता है तो हम फटाक से आपको सेट बी टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा देंगे, सॉरी सेट ए हम आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा देंगे। लेकिन दोस्तों ये आपका 100% रियल क्वेश्चन पेपर है दोस्तों, इसका सॉल्यूशन हम आपको आपसे कुछ ही देर पर टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा देंगे। तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों इसी तरह के लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए। और इस वीडियो का और इस वीडियो का पूरा सॉल्यूशन पीडीएफ पाने के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए। टेलीग्राम पे आपको पूरा पीडीएफ आपसे कुछ ही देर पर मिल जाएगा। अब आइए फटाफट से देख लेते हैं दोस्तों कि आखिर कक्षा 12वीं अंग्रेजी का आज का पेपर आपका कैसा आने वाला है, कौन-कौन से क्वेश्चन आने वाले, क्योंकि अब आपको बुक ले, बुक से पढ़ने की कोई जरूरत नहीं, केवल और केवल आपको यही क्वेश्चन पेपर वीडियो शुरू से लास्ट तक देख लेंगे तो 80 में 80 अंक आपके क्लियर, क्योंकि यही पेपर आपका आज आने वाला है। तो सबसे पहले आपका देख लेते हैं, आपका पहला क्वेश्चन है दोस्तों, read a passage carefully and answer the question given below. तो आपका यहाँ पे पैसेज है दोस्तों in his book about natural medicine से संबंधित है। आपको ये पूरा पैसेज पढ़ना है दोस्तों और इसके 10 नंबर का पैसेज दोस्तों और 10 क्वेश्चन यहाँ से आपके दिए हुए हैं, आप लोग देख सकते हैं। इसका पूरा आंसर दोस्तों आपसे कुछ ही देर पर हम आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा देंगे। आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए, लिंक जो है चैनल के डिस्क्रिप्शन पर दी हुई है, या फिर आप डायरेक्ट टेलीग्राम पर जाइए और Ezee study सर्च करके ज्वाइन कर जाइए दोस्तों। आपको बता दें दोस्तों कि आप जो लोगो आपको यूट्यूब पर दिख रहा है वही लोगो में ज्वाइन कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि फर्जी चैनल भी बहुत सारे बन चुके हैं। तो दोस्तों आइए फटाफट से आपको क्वेश्चन पेपर एक नज़र में दिखा देते हैं। आप देख सकते हैं पहले पैसेज के ही क्वेश्चन है दोस्तों, आपको देख सकते हैं आप स्क्रीन पर ये पूरे क्वेश्चन जो है पहले पैसेज के हैं दोस्तों। आप लोग फटाफट से इनको देख लीजिए, इनको आप लोग पैसेज पढ़ के नोट कर लीजिए, क्योंकि अभी आपका समय बचा हुआ है दोस्तों। आप लोग इसको वीडियो को रोक करके पूरा पैसेज पढ़ लीजिए, इसका हम आपको पीडीएफ प्रोवाइड करवा देंगे टेलीग्राम पे, तो आप वहाँ से भी पढ़ सकते हैं, ठीक। उसका सेकंड क्वेश्चन, एक और पैसेज दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेकंड भी आपका, read the passage carefully and the question given below. आप यहाँ पे देख सकते हैं एक और पैसेज आपका आ चुका है, लेकिन दोस्तों ये पैसेज आपका केवल और केवल 4 अंक का है। आप देख सकते हैं ये पैसेज केवल और केवल आपका 4 अंक है, इसलिए छोटा है। आप लोग इसको पढ़िए फटाफट। और इसके ये 2 क्वेश्चन है दोस्तों, केवल और केवल 2 क्वेश्चन है, आपको ये दोनों क्वेश्चन के आंसर जो है इसी पैसेज से देना है। आप लोग इसको देख लीजिए। आपका ये एक हिसाब से आपको इसका टाइटल ढूंढ के लिखना है और इसका जो है देखो इस पूरे पैसेज से अबाउट नोट्स बना के लिखने हैं आपको सेक्शन क्वेश्चन नंबर बी में, आप देख सकते हैं, ठीक। एक आपको टाइटल लिखना है और इसका आपको पूरा पैसेज से आपको छांट के इसके कुछ नोट्स तैयार करने हैं, ठीक। उसके बाद आगे बढ़ेंगे, देखेंगे section B, question number third है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपकी स्क्रीन पर आ चुका है सेक्शन बी का थर्ड नंबर। आप देख सकते हैं आप हैं you are Ishwar Patel, student of class 12th of government higher secondary school Dewas, you, you have found a bag in the school playground. हाँ, आपको लॉस्ट एंड फाउंड की एक नोटिस तैयार करनी है दोस्तों। किसकी? लॉस्ट एंड फाउंड की। क्या है कि बैग आपको जो है प्लेग्राउंड पर मिला था, आपको लॉस्ट एंड फाउंड की एक जो है आपको नोटिस बनानी है। आप लोगों को पूरा हम सॉल्यूशन जो है टेलीग्राम पे प्रोवाइड करवा रहे हैं, अभी आपको ऊपर ऊपर पेपर दे रहे हैं, जिससे आप जब तक सॉल्यूशन नहीं मिलता तो आप खुद ही पढ़ सको। उसके बाद इसी का अथवा है दोस्तों, आपको से नो टू ड्रग्स का एक पोस्टर बनाना है दोस्तों, तीसरे का अथवा है, ध्यान दीजिए से नो टू ड्रग्स। अब आपको पोस्टर का महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट वीडियो हमारे चैनल पर है, तो आप लोग वहां से देख लीजिए, आपको एकदम हंड्रेड परसेंट क्लियर आपको से नो टू ड्रग्स का पोस्टर मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार है दोस्तों, आप का यहाँ पे दिया हुआ आपको लाउड स्पीकर बैन को लेकर के एक एप्लीकेशन लिखना है दोस्तों। आपको अपने डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को आपको लाउड स्पीकर बैन का एक ठो क्या लिखना है, एप्लीकेशन लिखना है। इसका अथवा है दोस्तों, आपको अथवा में एक ठो लेटर लिखना है, न है दोस्तों, किसको आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका पूरा एड्रेस दिया हुआ है, आप इसको देख सकते हैं, पूरा एड्रेस यहाँ पे दिया हुआ है, आप लोग ध्यान दीजिए। You are Amit Nema living at इतना इतना, आप इस जगह में रहते हैं। आपको एक ठो जो है अपने बोर्ड एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए अपने फादर को एक लेटर लिखना है दोस्तों। आप क्वेश्चन नंबर चार का अथवा है। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर पाँच है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पाँच में आपको दोस्तों एक शॉर्ट नोट तैयार करना है दोस्तों। आप किसके किसके आधार पर बनाएंगे, a visit to a hospital. पांचवें नंबर में आपको a visit to a hospital के का एक शॉर्ट नोट तैयार करना है। आपको इन पांच पॉइंट पे ये नोट तैयार करना है। आपका चार अंक का क्वेश्चन है ये वाला, आप लोग ध्यान से देख सकते हैं। और उसका अथवा है दोस्तों, आपको एक शॉर्ट पैराग्राफ तैयार करना है किसको, only education born a burn, born और बैन। आपको इसका एक क्या करना है, पैराग्राफ तैयार करना है। आगे बढ़ेंगे, देखेंगे सेक्शन सी दोस्तों। सेक्शन सी आपका फिलिंग इन the blanks पाँच नंबर का क्वेश्चन है। आपके छह क्वेश्चन यहाँ पे दिए हुए हैं, आप लोग इनको फटाफट से देख सकते हैं। छह क्वेश्चन दिए हुए हैं आपको, कोई पांच करने। पूरा आंसर आपसे कुछ ही देर में हम आपको टेलीग्राम पे ज्वाइन करवा देंगे, तो आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कीजिए दोस्तों। लिंक चैनल के डिस्क्रिप्शन पर दिए हुए। साथ ही अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि अभी आपके और भी एग्जाम आने वाले हैं आने वाले समय में, तो आप लोग उसके भी प्रिपरेशन सबसे पहले रियल क्वेश्चन पेपर आपको टेली Ezee study पर ही प्रोवाइड होंगे, तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। आगे बढ़ेंगे, सेक्शन वो question number seven do as directed है। आपको पांच क्वेश्चन करने हैं, यहाँ पे छह क्वेश्चन दिए हुए आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पर। वीडियो रोक करके आप इसको पढ़ लीजिए या फिर पीडीएफ के लिए आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर आठ, यहाँ पे भी आपको क्या करना है, read a following extract and answer question that following passage. आपको इस पैसेज के आधार पर देखिए, आप आपका ये पैसेज है, पाँच नंबर का पैसेज है, इसी के आधार पर आपके नीचे क्वेश्चन पूछे गए हैं। आपको इन क्वेश्चन के आंसर जो है ऊपर से ढूंढ करके देने हैं। आप देख सकते हैं आपके यहाँ पे पांच क्वेश्चन है। आपकी इस पैसेज के आधार पर, इस पैसेज के आधार पर यहाँ पे पांच क्वेश्चन दिए हुए हैं, आपको पूरे पांच के पांच आंसर जो ढूंढ के वहीं से लिखने हैं। एकदम ईजी है दोस्तों, पूरा आंसर आपको टेलीग्राम पर भी मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर नौ का एक क्या है, आपको इस पोएम के आधार पर क्वेश्चन दिए हुए आप देख सकते हैं, पोएम के आधार पर क्वेश्चन दिए हुए हैं यहाँ पे, तो आपको उस पोएम से आपको इन आंसर को देखना है और राइट आंसर पे आपको टिक करना है। इसी का नाइन्थ का सेक्शन बी है दोस्तों। आपको यहाँ पे पैसेज दिए हुए, पैसेज के आधार पर आप ये पैसेज देख सकते हैं। इस पैसेज के आधार पर आपका यहाँ पे क्वेश्चन दिए हुए हैं, तो आपको उन क्वेश्चन का आंसर उस पैसेज के आधार पर आपको ढूंढना है और राइट आंसर पे टिक करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके चार क्वेश्चन दिए हुए हैं। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर दस, यहाँ पे आपका answer the following question in about thirty word, तीस वर्ड में आपको इन क्वेश्चनों के आंसर लिखना है। कोई पाँच करना है आपको, छः दिए हुए आप कोई भी पाँच कर सकते हैं। आप फटाफट से अपनी बुक से इनके आंसर ढूंढना चालू कर दीजिए। यदि कोई आंसर नहीं मिलता तो आप हमको कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं, ठीक, हम आपको पूरा सोल्यूशन तो दे ही रहे हैं। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर ग्यारह, आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर आ चुका है answer the following question in about thirty word any three. आपको कोई तीन क्वेश्चन करना है, दिए हुए हैं कोई चार, तो आप इन चार में से कोई तीन क्वेश्चन कर सकते हैं, ठीक, जो भी आपको आसान लगे, जो भी आपको याद हो। क्वेश्चन नंबर बारह है, तेरह है। क्वेश्चन नंबर बारह में आपको कोई दो करने हैं दोस्तों, थर्टी वर्ड्स में ही दो दो अंक के दो क्वेश्चन आएंगे, आप कोई तीन में से कोई दो कर सकते हैं, जो भी आपको ईजी लगे। क्वेश्चन नंबर तेरह है दोस्तों, answer the following question in about seventy five word. बड़े क्वेश्चन है दोस्तों, आपको तीन में से कोई दो क्वेश्चन करने हैं, दोनों आपको सेवेंटी फाइव वर्ड में लिखने हैं, आप देख सकते हैं। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर चौदह है। क्वेश्चन नंबर चौदह आप देख सकते हैं यहाँ पे my mother is sixty six, आपको ये क्या करना है, सेंट्रल आइडिया तैयार करना है इसका, इसी का एक अथवा क्वेश्चन इस प्रकार से आपका पंद्रहवां क्वेश्चन है। टाइगर किंग, इसका आपको क्या करना है, what values of life does in story tiger king, tiger king give us. तो आपकी इस स्टोरी का जो है आपके लाइफ में क्या प्रभाव पड़ता है, पंद्रहवां क्वेश्चन है, आपको इसको भी तैयार कर लेना है, ठीक। तो दोस्तों इस प्रकार से कक्षा बारहवीं अंग्रेजी का hundred percent real question paper हम आपके सामने लेकर के आए थे। उम्मीद है वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आए। प्लीज़ वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इस पूरे वीडियो का पीडीएफ पाने के लिए टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।